181 हब्बी साथ में शावर लेते हैं। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा बुक को शेयर करें, लाइक और कमेंट भी ज़रूर करें। वही अंशा जब विला पहुंचती हैं तो हॉल में खेलते अपने बेबीज को देखकर स्माइल करते हुए कहती है, विकी भी आजकल बहुत बकवास करने लगा है। मैं जानती हूँ मेरे विक्रांत सर धोखेबाज नहीं है। अंशा बेबी के पास जाकर पंजों के बल बैठ जाती है। सैंडी अंशा को देखकर अपना मुंह फेर लेती है। वही पेप्सी अंशा को देखकर कहता है, मम्मा आप बहुत गंदे हो, कर आपकी वजह से डैडी को बड़े डैडी से डांट पड़ी और वो पता नहीं कहाँ चले गए, आप यहाँ से चले जाओ। अंशा बेबीज की बात को मजाक में लेकर मैंगो के सिर पर हाथ फेरती है तो मैंगो पीछे हो जाता है और मुंह बनाकर अपने रूम में चला जाता है। सैंडी अंशा को बैड मम्मा बोलते हुए मैंगो के पीछे चली जाती है। अंशा पेप्सी को अपनी बाहों में भरकर आध भरी आवाज में कहती है, पेप्सी मेरा यकीन करो, मुझे नहीं पता था डैड एंग्री यंग मैन निकलेंगे और यहाँ इतना राइटर फैला जाएगा। पेप्सी अंशा से खुद को छुड़ाने की कोशिश करते हुए कहता है, आपकी वजह से मेरे डैडी से उसका हक छीन लिया गया। अंशा पेप्सी को छोड़ देती है। पेप्सी भी अपने रूम में चला जाता है। वही रोबिन जो काउच पर बैठकर पढ़ाई कर रहा था, अंशा की आंखों से आंसू गिरते देखकर कहता है, अंशु तुम्हें उन तीनों की बात पर रोने की जरूरत नहीं है, वो तो अभी बच्चे हैं। अंशा रोबिन को अपने पास बुलाकर उसे अपने गले लगकर कहती है, thank you मुझे गुस्सा ना होने के लिए। रोबिन अपने छोटे छोटे हाथों से अंशा के आंसू पोंछकर उसके गाल पर किस करके कहता है, अंशु तुम जाकर आराम करो, हम पढ़ाई करने वाले बच्चों को पढ़ने से थकन हो जाती है। अंशा रोबिन के गाल पर सहलाते हुए कहती है, ओके रोबिन सर। फिर अंशा रूम में आकर सबसे पहले शावर लेती है और फिर बेड पर बैठकर फिर से विक्रांत को फोन करने लगती है, पर विक्रांत का फोन तो अब भी स्विच ऑफ ही आ रहा था। अंशा बेड पर लेट जाता है और सीलिंग को एकटक देखते हुए कहती है, अब मैं क्या करूं? डेनिस जीजू, बॉडीगार्ड रंजीत, सेक्रेटरी रॉक्सी और बाकी और भी लोग को फोन करके पूछा लिया, पर किसको विक्रांत सर के बारे में पता नहीं है। फिर अंशा अपने टेडी बेयर को अपनी बाहों में भरकर मासूम सा चेहरा बनाकर कहती है, अब तो बेबीज भी मुझसे नाराज हो गए हैं। अंशा तू वाकई गंदी है, तू खुद ही अपने लिए प्रॉब्लम बनाती रहती है। तभी अंशा के कानों में रूम का डोर खुलने की आवाज़ पड़ती है तो वो सिर उठाकर देखती है तो विक्रांत रूम के डोर पर खड़ा था। इस वक्त विक्रांत ने ब्लैक कोट पैंट और वाइट शर्ट पहनी हुई थी और उसके बाल थोड़े मैस हो रखे थे। इसके साथ विक्रांत के बाद उसके माथे पर आ रहे थे। विक्रांत इस लुक में भी हैंडसम लग रहा था। अंशा विक्रांत को देखकर बेड से कूदते हुए सीधे विक्रांत के सीने से लगकर रोते हुए कहती है, ए hubby I am sorry. Vikrant Ansha से कोल्ड वॉइस में कहता है, स्वीट हार्ट मुझे शावर लेने जाना है। अंशा विक्रांत के सीने पर अपना चेहरा रब करते हुए कहती है, हब्बी साथ में शावर लेते हैं। विक्रांत अंशा को खुद से दूर करके एक कोल्ड लुक देकर बाथरूम में चला जाता है। अंशा बाथरूम के डोर पर खड़े होकर बस सॉरी की माला जप कर रही थी। वही विक्रांत शावर लेते हुए डोर की तरफ देखकर खुद से ही कहता है, अब ये लड़की चैन से शावर भी नहीं लेने दे सकती है।
वही निंग टेबल पर विक्रांत, अंशा और रोबिन बैठे थे। वही पेप्सी और मैंगो विक्रांत की साइड खड़े थे और सैंडी महारानी बनकर बैठी थी। विक्रांत बेबीज को डिनर अपने हाथों से करवा रहा था। बेबीज लगातार अंशा को जीप चिढ़ा रहे थे और गंदी मम्मा बोल रहे थे। अंशा विक्रांत और बेबीज की नाराजगी को देखकर बिना खाना खाए गार्डन में चली जाती हैं। वही विक्रांत बेबीज को घूरते हुए कहता है, ये क्या तरीका है अपनी मम्मा के साथ बिहेव करने का? डैडी मम्मा की लड़ाई में बच्चे नहीं पड़ते तो तुम सब अपनी मम्मा से सॉरी मांगोगे। वही अंशा गार्डन में झूले पर बैठकर आसमान में तारे देख रही थी और लगातार उसकी आंखों से आंसू बहा रहे थे। अंशा एक तारे को देखकर कहती है, मोम तृप्ति आप सही कहती थी, डैड के लाड प्यार ने मुझे जिद्दी नंबर वन बना दिया। आप सही कहती थी मोम, मेरा ये जिद्दीवान शादी के बाद भी मेरे लिए प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। और वही हुआ। वही अंशा का पेट गड़गड़ करने लगता है तो अंशा अपने टमी पर हाथ रखकर कहती है, बेबी तुम बहुत भुक्कड़ हो, जब देखो खाने को मांगते रहते हो, बेबी इतना खाओगे तो छोटी भैंस बना जाओगे। तभी अंशा के कानों में विक्रांत की कड़क आवाज पड़ती है, खबरदार अगर मेरे बेबी के खाने को नजर लगाए। आवाज चुपचाप अंदर डिनर करने चलो। अंशा चुपचाप विक्रांत के साथ चली जाती है। विक्रांत अंशा को अपनी गोद में बैठकर उसे डिनर खिलने लगता है। विक्रांत का एक हाथ अंशा की टमी पर था। विक्रांत अपने बेबी से कहता है, मेरे बेबी को भूख लगी है, मेरा बच्चा। विक्रांत अंशा से बात नहीं कर रहा था, वो बस बेबी से ही बात कर रहा था। अंशा की आंखें नम थी पर वो कुछ नहीं बोल रही थी। वही दिन के बाद विक्रांत तो स्टी रूम में चला जाता है। वही अंशा भी रूम में आकर बेड पर लेट जाती है और विक्रांत को मारने के लिए आइडिया सोचने लगती है। तभी अंशा के दिमाग में कुछ आता है और वो इविल स्माइल करने लगती है, हब्बी अब आप मुझसे बचकर कहाँ जाओगे। आखिरी अंशा के शैतानी दिमाग में विक्रांत को मारने का क्या प्लान चल रहा है, जाने के लिए पढ़ते रहिए। जब 182 विक्रांत की नाराजगी। वही विक्रांत जब रूम में आता है तो अंशा को ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़े होकर अपने बाल संवारते हुए देखता है। वही अंशा मिरर में से विक्रांत को देखकर इविल स्माइल करते हुए कहती है, हब्बी अब कैसे मुझसे दूर रहोगे। वही विक्रांत अंशा को ऊपर से नीचे तक देखता है। इस वक्त अंशा ने नेट वाली नाइटी पहनी थी जो उसकी थाई तक की थी। उस नाइटी में से अंशा के इनवाया भी सफा दिख रहे थे। ये नाइटी अंशा की नाइटी की कलेक्शन की सबसे सेक्सी नाइटी थी। वही अंशा कैट वॉक करते हुए विक्रांत के पास आती है और उसकी शर्ट के बटन खोलते हुए सेक्सुअल वॉइस में कहती है, हब्बी आज की इस रात को क्यों ना हम मिलकर खूबसूरत बना दे। विक्रांत अंशा की बात को बहुत अच्छे से समझ रहा था। विक्रांत अंशा को खुद से दूर करके कोल्ड वॉइस में कहता है, काफी रात हो चुकी है, सो जाओ। अंशा अपनी एंडी ऊंचक कर विक्रांत के होंठों पर अपने होंठ रब करते हुए कहती है, I need you hubby.
विक्रांत अंशा को अपनी रौबदार आवाज में कहता है, sweetheart you need rest. फिर विक्रांत अंशा के साइड से निकल कर चला जाता है। ये अंशा के लिए एक बहुत बड़ा झटका था, वो सुपर हॉट लग रही थी, फिर भी विक्रांत ने उसे इग्नोर कर दिया। अंशा की आंखों में नमी तैर गई। अंशा पीछे मुड़कर देखती है, विक्रांत बेड पर लेट चुका था और इस वक्त उसकी आंखें बंद थी। अंशा धीमी आवाज में कहती है, विक्रांत सर तो मेरी इस चाल में फंस ही नहीं, अब मैं क्या करूं? अंशा अपना प्लान फेल होने पर जाकर चेंज करके आ जाती है और अपना लैपटॉप लेकर बालकनी में चली जाती है और बालकनी के सोफे पर बैठकर कॉलेज की पढ़ाई करने लगती है। वही दो घंटे बाद विक्रांत जब बालकनी में अंशा को देखने जाता है तो वो अंशा तो खुद में सिमट कर सोते हुए देखता है। विक्रांत अंशा के चेहरे को गौर से देखता है, उसके चेहरे पर आंसुओं के निशान थे। विक्रांत अंशा को अपनी गोद में उठाकर कहता है, स्वीट हार्ट अगर मेरी नाराजगी सहा नहीं सकती तो ऐसी गलती क्यों करती हो कि तुम्हें मेरी नाराजगी का सामना करना पड़े। फिर विक्रांत अंशा को रूम में लेकर आ जाता है और उसे बेड पर सुला देता है और खुद भी उसके साइड में लेट जाता है। वही तीन दिन बिता चुके थे, अंशा से ना विक्रांत और ना ही बेबीज बात कर रहे थे। अंशा बहुत ज्यादा टूट चुकी थी, क्यों कहीं ना कहीं उसे प्रेम के लिए भी बुरा लग रहा था। वो अब भी हॉस्पिटल में ही थी। वही नीति भी बहुत दुखी थी। अंशा हर एक चीज का जिम्मेदार खुद को ही मान रही थी। वही दूसरी तरफ उर्वशी डेनिस के गले में टाई पहना रही थी। तभी उर्वशी डेनिस से बोलती है, ये विक्रांत जी खुद को क्या समझते हैं? अंशा से हो गई गलती तो अब क्या पूरी जिंदगी उससे नाराज घूमेंगे? डेनिस उर्वशी के चेहरे पर आ रही लटों को कान के पीछे करते हुए कहता है, वाइफी इस बार अंशा ने बहुत बड़ी गलती की है। एक तो उस प्रेम को हॉस्पिटल पहुंच दिया, ऊपर से उसकी बीवी को उससे दूर कर दिया। अब वो वहां हॉस्पिटल में तड़प रहा है, दवाइयां और खाना नहीं खा रहा है, बस नीति से मिलने की जिद पकड़ कर बैठा है। उसके ऊपर से भाई से उसके राजा बनाने का हक भी छीनवा दिया। अब क्या भाई अंशा से थोड़ा गुस्सा भी नहीं हो सकता है? उर्वशी डेनिस को देखकर कहती है, डेनिस जी वो अंशा है, वो कुछ उल्टा सीधा भी कर सकती है, आप उसे अभी नहीं जानते। जब से उसके मोम डैड उसको छोड़कर गए हैं तब से उससे अकेले रहने से डर लगने लगा है और जब भी विक्रांत जी उसे बात नहीं करते या उससे गुस्सा हो जाते हैं तो उससे एक डर सताने लगता है कि विक्रांत जी भी अब उसे छोड़कर चले जाएंगे। ऐसे में वो लड़की कुछ भी उल्टा सीधा कर सकती है। कल रात अंशा का फोन आया था, वो बहुत रो रही थी। वो बताता रही थी, विक्रांत जी और बेबीज के साथ तो अब उससे पूरा ओबरॉय परिवार नजर है, कोई उसका फोन नहीं उठा रहा। डेनिस उर्वशी के चेहरे को अपने हाथों में थमा कर कहता है, वाइफी तुम टेंशन मत लो, सब जल्द ही ठीक हो जाएगा। जब डेनिस और उर्वशी ब्रेकफास्ट करने हॉल में आते हैं तो विकी को परेशान सा बैठे देखते हैं। डेनिस विकी पीठ पर मुक्का मारकर कहता है, साले साहब क्यों परेशान बैठे हो, गर्लफ्रेंड नाराज हो गया क्या?
विकी गहरी सांस लेकर कहता है, ये विक्रांत जीजू खुद को क्या समझते हैं, इसलिए उन्होंने अंशा से शादी की थी कि वो उसको रुला सके। डेनिस अपनी चेयर पर बैठकर पूछता है, साले साहब पहेलियां क्यों बूझा रहे हो, सफा सफा कहूँ। विकी गुस्से में कहता है, आपको पता है कल पूरे दिन अंशा कॉलेज के वॉशरूम में खुद को बंद करके रोती रही थी। आपके दोस्त विक्रांत जी क्या चाहते हैं, रोते रोते मेरी बहन मार जाए। डेनिस अपने माथे पर हाथ रखकर कहता है, यार तुम दोनों बहन भाई मेरे पीछे क्यों पड़े हो, सीधे जाकर अपने विक्रांत जीजू से ही पूछ लो, वो तुम्हारी बहन को क्यों रोला रहे हैं। उर्वशी डेनिस को देखकर कहती है, आप सही कहा रहे हैं, मैं विक्रांत जी से बात करूंगी। डेनिस उर्वशी को देखकर कहता है, देवी शांत हो जाओ, मैं भाई को समझाऊंगा कि वो अंशा को माफ कर दे। वहीं दूसरी तरफ प्रेम के मोम डैड जयपुर पहुंच गए। वही महल में सभी बड़े इकट्ठा थे। विक्रांत के दादाजी प्रेम के मोम डैड से पूछते हैं, तुम दोनों यहाँ कैसे? प्रेम की मोम आध भरी आवाज में कहती है, अंकल हम यहाँ अपनी बहू को लेने आए हैं, हमें अपनी गलती का एहसास हो गया है। विक्रांत के दादा रौबदार आवाज में बोलते हैं, दिव्या आपको क्या लगता है हर चीज आपके मन से होगी? तो नहीं, अब हर एक चीज नीति के मन से होगी। एक नौकरानी नीति को बुला कर लेकर आती है। घर के सभी बड़े नीति से पूछते हैं, क्या वो प्रेम को एक मौका देना चाहती है? इस वक्त नीति के दिमाग में सवालों की बाढ़ आ गई थी, वो कोई फैसला नहीं ले पा रही थी। तभी मोहिनी नीति के पास जाकर धीरे से बोलती है, मैं तुम्हारा जवाब जानती हूँ, तुम इस महल की शान और शौकत छोड़कर जाना नहीं चाहती, जैसे तुम्हारी उस दो कौड़ी की सहेली ने अंशा हमारे विक्रांत को फंस लिया, तुम भी यहाँ रहकर पीयूष या प्रशांत को फंसना चाहती हो। तुम्हें तो पता है प्रेम हमारे सामने कुछ भी नहीं है, इसलिए तुम उसे भी अमीर इंसान से शादी करना चाहती हो। तो एक बात मेरी जान लो, मैं पीयूष या प्रशांत को तुम्हारे प्यार के जाल में फंसाना नहीं देंगी। नीति बड़ी हैरानी से मोहिनी को देख रही थी, ये मोहिनी कहानी में कौन सा एंगल जोड़ने पर तुली है। नीति गहरी सांस लेकर विक्रांत के दादाजी से कहती है, दादाजी मैं अपने मोम डैड के साथ रहना चाहती हूँ। नीति की बात सुनकर मोहिनी बड़ी खुश हो गई थी। वही प्रेम के मोम डैड नीति के पैरों में बैठ जाते हैं। नीति उनको खड़ा करके कहती है, प्लीज अंकल आंटी आप ऐसा मत कीजिए, आप मेरे मोम डैड की तरह हैं, आपकी इज्जत मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रेम के डैड नीति से हाथ जोड़कर कहते हैं, नीति बेटा बस एक बार तो प्रेम से मिल लो, हम तुम्हें फिर कभी परेशान नहीं करेंगे। नीति बहुत सॉफ्ट दिल की लड़की थी, वो एक बार प्रेम से मिलने के लिए तैयार हो जाती है। फिर वो लोग एयरपोर्ट के लिए निकल जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ मुंबई में अंशा विला में अपने टेडी बेयर के साथ घूम रही थी, क्योंकि कोई उससे बात नहीं कर रहा था। आज संडे था तो विक्रांत भी घर पर ही था और वो बेबीज और रोबिन के साथ विला के प्राइवेट थिएटर में कार्टून मूवी देख रहा था। वो सब तो बिना अंशा के बहुत एंजॉय कर रहे थे। वहीं अंशा किसी अनाथ बच्चे की तरह अपना टेडी बेयर लेकर थिएटर के डोर के पास बैठी थी। इस आस में शायद उससे भी वो लोग अपने साथ मूवी देखने के लिए बुला ले। अंशा को जब लगता है कोई उससे मूवी देखने के लिए नहीं बुलाने वाला तो वो उठकर अपने रूम में चली जाती है। अंशा दुखी होकर बेड पर लेट जाती है और अपने टेडी बेयर से कहती है, अगर वो लोग हमारे बिना एंजॉय कर सकते हैं तो हम भी उनके बिना एंजॉय कर सकते हैं। चलो हम अंताक्षरी खेलते हैं। ओ शिट, तुम तो बोल ही नहीं सकते हैं। फिर अंशा कुछ देर सोचकर बोलती है, मैं तुम्हें अपने बचपन का एक किस्सा सुनाती हूँ। और इस तरह अंशा अपने टेडी बेयर को अपने बचपन के किस्से सुनाते सुनाते हैं जाती हैं। वही दूसरी तरफ प्रेम के मोम डैड नीति को लेकर मुंबई आ चुके थे। वो नीति को लेकर एयरपोर्ट से सीधे हॉस्पिटल पहुंच गए। प्रेम अपने फोन में नीति की फोटो देख रहा था। उसकी आंखों में नमी थी। वो खुद से ही बोलता है, काश मुझे ये पहले समझ आ गया होता कि मैं अपनी पैसे पावर से नीति को या उसके प्यार को हासिल नहीं कर पाऊंगा। प्यार को तो बस प्यार से ही हासिल किया जा सकता है। तभी प्रेम के वार्ड का डोर खुलता है। प्रेम नीति को अपने वार्ड में आता देख बहुत खुश हो जाता है। नीति प्रेम के पास आकर उसके बेड पर बैठ जाती है। प्रेम नीति को झट से अपनी बाहों में भर लेता है और पछतावे के साथ बोलता है, मुझे माफ़ कर दो, मैं जानता हूँ मेरा किया माफ़ी के लायक नहीं है, पर प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मुझे छोड़ मत जाओ, मैं तुम्हारे बिना मर जाऊंगा। प्रेम की आंखों से आंसू टपक कर नीति के कंधे पर गिर रहे थे। नीति प्रेम को खुद से दूर करके रोते हुए बोलती है, प्रेम जी गलतियों की माफ़ी होती है, गुनाह की नहीं, और आपने गुनाह किया है। अगर आप वाकई मुझे से सच्चा प्यार करते हैं तो आपकी सज़ा यही है, आपको अब पूरी जिंदगी मेरे बिना ही जीना होगा। नीति इतना बोलकर रोते हुए प्रेम के वार्ड से चली जाती है। वही शाम हो चुकी थी। अंशा अभी भी सो रही थी। विक्रांत जब रूम में आता है तो अंशा को टेडी बेयर को बाहों में भर कर सोते हुए देखता है। विक्रांत बिना किसी एक्सप्रेस वाले चेहरे के अंशा के पास जाकर उस टेडी बेयर को दूर कर देता है। तो विक्रांत देखता है टेडी बेयर का पूरा चेहरा अंशा के आंसुओं की वजह से गिल हो चुका था। विक्रांत अंशा को ठीक से लेटकर उसके चेहरे को गौर से देखता है। फिर अंशा के पास बैठकर उसके टमी पर किस करके कहता है, बेबी आप डैडी से नाराज हो क्योंकि मैं आपकी क्यूट मम्मा बहुत रुला रहा हूँ, पर आपकी मम्मा को एक इम्पॉर्टेंट लेसन देना भी बहुत ज़रूरी है। हमारे बीच कोई तीसरा आए ये मुझे बर्बाद नहीं है, और आपकी मम्मा तो किसी तीसरे को हमारे बीच लाई भी और उसकी वजह से आपके डैडी से झगड़ी भी, तो आपकी मम्मा को मुझे ये समझना है कि मैं हमारे बीच किसी को बर्दाश्त नहीं करने वाला। विक्रांत को अंशा का नीति और प्रेम की वजह से अपने साथ झगड़ना पसंद नहीं आया। क्या अंशा और विक्रांत के बीच सब ठीक हो पाएगा? जाने के लिए पढ़ते रहिए। जब 183 अंशा ने किया पीकर हंगामा। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा बुक को शेयर करें, लाइक और कमेंट भी ज़रूर करें। रात के आठ बज रहे थे। ओबरॉय विला में डेनिस अपनी साली साहिबा की वकालत करने आया था। विक्रांत और डेनिस इस वक्त स्टी रूम में बैठे हुए थे। विक्रांत लैपटॉप पर ऑफिस का कुछ काम कर रहा था और डेनिस उसके सामने वाली चेयर पर बैठकर उसको ही घूर रहा था। विक्रांत बिना देखे कहता है, अगर अपनी साली की वकालत करने आया है तो एक बात कान खोल कर सुन ले, उसका सार गुस्सा मैं तुझे पर उतर दूंगा। डेनिस बेचार पे सा मुंह बनाकर कहता है, भाई अब अंशा से इतनी भी क्या नाराजगी।
गलती तो सबसे होती है और अंशा तो अभी मासूम बच्ची है। विक्रांत कुछ नहीं बोलता, बस लैपटॉप पर अपनी उंगलियों को चलता रहता है। डेनिस अपनी बात आगे बढ़ते हुए कहता है, भाई तू तो तू इस बार तेरी वो ठन्नी चवन्नी भी अंशा से नाराज है और पूरी ओबरॉय फैमिली भी अंशा से नाराज है। भाई वो मासूम इतने लोगों की नाराजगी कैसे झेलेगी, बेचारी अभी भी अकेली गार्डन में बैठी थी। भाई अब तुम अंशा के साथ ज्यादा रूढ़ हो रहे हैं। विक्रांत अपना लैपटॉप बंद करके डेनिस को सर्द निगाहों से देखते हुए कहता है, डेनिस क्या तुम मुझे नहीं जानते? मुझे ऐसे लोग बिल्कुल भी नहीं पसंद जो मेरे मान कर के बाद भी वो ही करते हैं जो मैंने मान किया है। डेनिस माथे पर हाथ रखकर कहता है, भाई तुम पति पत्नी के झगड़े के चक्कर में मेरी उर्वशी मुझसे नाराज हो गई है। आज तो उसने मुझे इस ही चक्कर में सुबह से एक किस भी नहीं की और न ही मुझे बेबी को किस करने दी। विक्रांत और डेनिस बातचीत कर ही रहे थे, तभी कोई स्टी रूम के डोर पर आकर नोक करता है। विक्रांत कॉम इन बोलता है तो गजोधर भाग कर अंदर आता है। बॉस गजब हो गवा, मैडम चाकू लेकर बच्चन के पीछे भाग रही है, हमको डर है कहीं मैडम उनको टाना कर दे। गजोधर की बात सुनकर विक्रांत और डेनिस उसके साथ जब नीचे पहुंचते हैं तो अंशा को डाइनिंग टेबल पर बैठे देखते हैं। इस वक्त अंशा के हाथ में चाकू था जो उसने अपनी कलाई पर रखा हुआ था। अंशा लड़खड़ाते जुबान से कहती है, अमीर घर के गरीब लोगों, अब और तुम्हारी नाइंसाफी नहीं सहूंगी। वहां विला के सभी सर्वेट, बेबीज, रोबिन, विक्रांत और डेनिस सभी इकट्ठा हो गए थे। वही डेनिस विक्रांत से कहता है, भाई अंशा ने तो पी ली है, वो इस वक्त फूल नशे में चूर है। विक्रांत बस अपनी सर्द निगाहों से अंशा को ही घूर रहा था। वही अंशा विक्रांत और बेबीज से बोलती है, मेरी दो पिंपल निकलने की वजह से मैं पहले की तरह खूबसूरत नहीं रही, तो तुम सबने मुझे प्यार करना छोड़ दिया, ये तो गलत है। विक्रांत अंशा के पास जाकर उसे चाकू लेने की कोशिश करता है तो अंशा चाकू अपनी गर्दन पर रख लेती है। खराबदार अगर मेरे करीब आए, आपको क्या फर्क पड़ता है, मेरे जीने मारने से आपको तो कोई मिल गई है ना, मैं सब जानती हूँ, आप सब अब मुझसे पीछा छुड़वा चाहते हो। डेनिस अंशा के पास आकर बहुत प्यार से बोलता है, मेरा बच्चा जीजू को चाकू दे दो। अंशा डेनिस के इतना प्यार से बोलने पर उसको चाकू देती है और डाइनिंग टेबल से उतरकर उसके गले से लगाकर फूट फूट कर रोने लगती है। जीजू मुझे अपने साथ लेकर चलो, अब यहाँ मुझसे कोई प्यार नहीं करता, ये तीनों नालायक भी मुझे जीभ चिढ़ाकर गंदी मम्मा बोलकर भाग जाते हैं और ये घनमर विक्रांत सर, ये सब इनकी वजह से हुआ है। अंशा डेनिस के गले लगकर बस रोए जा रही थी। वही डेनिस को किसी की निगाहों की तपिश अपने ऊपर महसूस हुई। डेनिस ने पीछे मुड़कर देखा तो विक्रांत उसे बुरी तरह से घूर रहा था। डेनिस अंशा को विक्रांत को सौंप कर कहता है, भाई बेचारी की जान निकल जाएगी, बस अब छोड़ो ये नाराजगी। अंशा विक्रांत के सीने से लगे हुए कहती है, दो पिंपल ने मेरी जिंदगी खराब कर दी। अंशा नशे में कुछ भी बड़बड़ रही थी। विक्रांत अंशा को अपनी गोद में उठाकर गुस्से से दांत भींच कर बेबी से कहता है, तुम तीनों मेरे साथ चलो। फिर विक्रांत अंशा को लेकर रूम में पहुंचता है और अंशा को बेड पर लेटकर ब्लैंकेट ओढ़ देता है।
वही बेबीज एक लाइन में खड़े थे। विक्रांत गुस्से में उन तीनों की तरफ मुड़कर लगभग चिल्लाते हुए कहता है, मैंने तुम्हें पहले ही समझाया था, तुम्हें मेरे और अंशा के बीच में पड़ने की जरूरत नहीं है, फिर क्यों तुम अंशा से नाराज घूम रहे हो? अगर कल सुबह तुम तीनों ने अपनी मम्मा से सॉरी नहीं मांगी तो मैं तुम लोगों को फार्म हाउस भेज दूंगा। विक्रांत की डांट सुनकर बेबीज की आंखों से आंसू निकलने लगते हैं। वही अंशा जो बेड पर बैठकर ये सब देख रही थी, बेबीज की आंखों में मोटे मोटे आंसू देखकर बेड से लड़खड़ाते हुए उतरकर फर्श पर बैठकर बेबीज को एक साथ अपनी बाहों में भर लेती है और उन तीनों के माथे पर किस करके विक्रांत से कहती है, ए थर के आदमी, मेरे दो पिंपल निकलने का गुस्सा मेरे बच्चों पर क्यों उतर रहा है? अंशा अपने हाथों से उनके आंसू पोंछकर कहती है, मेरे रसगुल्लों रोने की जरूरत नहीं है, मम्मा तुम्हारे साथ हैं। वही बेबीज को एहसास होता है उन्होंने अपनी क्यूट मम्मा के साथ कितना गलत बर्ताव किया। पेप्सी अंशा के गाल पर किस करके कहता है, मम्मा I am sorry. इस तरह से तीनों अंशा से सॉरी मांगते हैं। विक्रांत ये देखकर खुश होता है। बेबीज को अपनी गलती का एहसास हो गया। वही अगली सुबह जब अंशा की आंखें खुली तो उसे कुछ अजीब सा फील हुआ। अंशा खुद से कहती है, कुछ हो रहा है, फनी सा कुछ निकलेगा पेट से। अंशा मुंह पर हाथ रखकर बाथरूम में उल्टी करने भाग जाती है। अंशा वॉश बेसिन में उल्टी करके अपना चेहरा पानी से धोकर मिरर में देखती है तो उसकी चीख निकल जाती है। दरअसल अंशा ने मिरर में विक्रांत को आंखें बंद करके शावर के नीचे खड़ा देखती है। अंशा की चीख सुनकर विक्रांत एक आंख खोलकर वॉश बेसिन की तरफ देखता है। अंशा अपनी आंखों पर हाथ रखकर खड़ी थी। विक्रांत अंशा को बाथरूम में देखकर उसके करीब आकर वॉश बेसिन के दोनों तरफ हाथ रखकर अंशा को ब्लॉक कर लेता है। अंशा इस वक्त डर से कांप रही थी। विक्रांत अंशा के ऊपर हल्का सा झुककर कोल्ड वॉइस में कहता है, कल रात तो तुमने हमारा बहुत एंटरटेनमेंट किया, खुद की कलाई और गर्दन पर चाकू रखा कर, और क्या बोल रही थी तुम कल रात को कि मैंने किसी और लड़की को अपने लिए ढूंढा लिया है, और मेरे लाख मना करने के बाद भी तुमने ड्रिंक की। हम मम। अंशा अपनी आंखों पर से हाथ हटाकर रोते हुए कहती है, मैं क्या करती जब कोई मुझसे बात नहीं कर रहा था, मुझे अजीब सी बेचैनी और घबराहट होने लगी थी, तो मैंने इसलिए थोड़ी सी रेड वाइन पी ली थी। अंशा का मासूम चेहरा पूरा पीला पड़ हुआ था, उसे देखकर साफ लग रहा था उसे किसके प्यार और केयर की जरूरत है। विक्रांत अंशा को अपने सीने से लगकर कहता है, ग्यारह सौ ग्यारह श बस अब और रोने की जरूरत नहीं है। विक्रांत अंशा की पीठ को प्यार से सहलाने लगता है। अंशा विक्रांत को टाइट हग करते हुए कहती है, सॉरी हब्बी, मैं अब किसी और की वजह से आपसे कभी झगड़ा नहीं करूंगी। फिर दोनों साथ में शावर लेते हैं। अंशा पूरे टाइम विक्रांत को हग करके ही थी। शावर लेने के बाद विक्रांत बाथरोब पहनता है और अंशा को भी बाथरोब पहनता है। फिर विक्रांत अंशा को गोद में उठाकर रूम में लेकर आता है और उसको बेड पर बैठकर कहता है, आज मेरे बच्चे को कॉलेज जाने की जरूरत नहीं है, तुम आराम करो। अंशा विक्रांत का हाथ पकड़कर मासूम सी आवाज में कहती है, हब्बी आप अब तो मुझसे नाराज तो नहीं हैं?
विक्रांत स्माइल करते हुए अंशा के बालों पर किस करके कहता है, मैं अपनी खरगोशनी से ज़्यादा दिन नाराज़ रहा ही नहीं सकता, अब तुम्हारी आंखों से एक आंसू भी नहीं गिरना चाहिए। फिर विक्रांत चेंजिंग रूम में जाकर कैजुअल पैंट और शर्ट पहनकर अंशा के लिए एक ड्रेस लेकर रूम में आता है और अंशा को ड्रेस पहनकर कहता है, स्वीट हार्ट तुम आराम करो, मैं तुम्हारे लिए ब्रेकफास्ट लेकर आता हूँ। विक्रांत के रूम के बाहर जाते ही अंशा फटाफट अपना फ़ोन उठा, किसको फ़ोन लगती है, वो दूसरा इंसान दो तीन रिंग में फ़ोन रिसीव कर लेता है। तो अंशा खुशी से उछलते हुए कहती है, जीजू आई लव you, आपके आइडिया ने तो विक्रांत सर के पत्थर दिल को भी पिघल दिया। वही दूसरी तरफ से डेनिस कहता है, अंशा ये बात भाई को नहीं पता चलनी चाहिए कि मैंने ही वाइन पीकर तुम्हें हंगामा करने को कहा था। अंशा कहती है, जीजू अब भी ना मेरे भोले भालू विक्रांत से ऐसे ही डरते रहते हैं। दूसरी तरफ से डेनिस कहता है, बेटा ऐसी बात है, तू अभी अपने भोले भालू को ठीक से जानी नहीं है, तभी अपने शैतान पति को भोला भालू बोल रही हो। कुछ देर और यूं ही अंशा डेनिस से बात करके फोन रख देती है। वही कुछ देर बाद विक्रांत ब्रेकफास्ट की ट्रॉली लेकर रूम में आता है और उसके पीछे मैंगो अपनी पीठ पर एक गिफ्ट बॉक्स रखा कर रूम में आता है। इस तरह ही पेप्सी और सैंडी की पीठ पर भी गिफ्ट बॉक्स रखे हुए थे। वो सभी रूम में आकर एक लाइन में खड़े हो जाते हैं। विक्रांत बेबीज को देखता है तो सबसे पहले सैंडी अंशा के पास जाती है, मम्मा I am sorry, मैंने आपको और बेबी को बहुत परेशान किया। सैंडी गंदी है, सैंडी अपनी मम्मा के लिए गिफ्ट लाए हैं। अंशा सैंडी को अपनी गोद में उठा लेती है और उसके माथे पर किस करके कहती है, बेबी बच्चों से तो गलती हो ही जाती है, इट्स ओके। इस तरह से मैंगो और पेप्सी भी अपनी हरकतों की माफ अंशा से मांगते हैं। वही विक्रांत बस स्माइल करते हुए अपनी क्यूट वाइफ और बच्चों को देख रहा था। अंशा बेबीज के लिए गिफ्ट खोलती है तो तीनों गिफ्ट बॉक्स में अंशा की फेवरेट चॉकलेट भारी हुई थी। अंशा बहुत खुश हो जाती है और अपने बेबीज को अपनी बाहों में एक साथ भर लेती है। विक्रांत नॉर्मल आवाज में कहता है, अब अगर तुम चारों का पैचअप हो गया है तो ब्रेकफास्ट कर ले। फिर विक्रांत अंशा को अपने हाथों से खाना खिलाता है और बेबीज भी उसके साथ ही रूम में ब्रेकफास्ट करते हैं और इस तरह से एक लंबे फैमिली ड्रामे के बाद ओबरॉय फैमिली फिर एक हो गई थी। अन्ना और विक्रांत के प्यार भरे सफर में बने रहने के लिए पढ़ते रहिए। च 184 रोमांटिक पनिशमेंट। प्लीज ज़्यादा से ज़्यादा बुक को शेयर करें, लाइक और कमेंट भी जरूर करें। वहीं दूसरी तरफ जयपुर महल में वैदेही जी अपने रूम में बेड पर बैठी थी। बिल्लू वैदेही के पास बैठकर खेल रहा था। तभी मोहिनी वैदेही जी के रूम में आकर उनके पास बैठकर कहती है, वैदेही दीदी अपने अपनी ये क्या हालत कर ली है, आपने उस दो कौड़ी की लड़की अंशा को अपनी बहू बनाकर कितना प्यार दिया है और उस लड़की ने कैसे आपके प्यार का मजाक बना दिया और उसने तो हमारे विक्रांत का हक भी उससे छीनवा दिया। वैदेही जी गहरी सांस लेकर कहती है, मोहिनी हमें अब इस बारे में कोई बात नहीं करनी। मोहिनी बिल्लू को गोद में लेकर कहती है, वैदेही दीदी मुझे जो बात सबसे बुरी लगी वो ये है कि उस लड़की की वजह से भाई साहब और विक्रांत में मनमुटाव आ गया। मेरा बस चलता तो अभी उस लड़की को धक्के मारकर विक्रांत की जिंदगी से निकल देती।
वैदेही जी जो अंशा के प्रति जो गुस्सा था उसे किसी तरह से काम कर रही थी, पर मोहिनी की बातों ने उस गुस्से को भड़का दिया। वही मोहिनी एविल स्माइल करते हुए कहती है, वैदेही दीदी आपने मुझसे क्या कहा था, अंशा बड़ी खानदानी लड़की है। अरे दीदी आपको उस लड़की के बारे में कुछ भी नहीं पता, तो लड़की डीसीपी ललित शर्मा की नाजायज है। वैदेही जी मोहिनी को हैरानी भरी नजरों से देख रही थी। तभी मोहिनी वैदेही जी को सार सच बताता देती है। वैदेही जी गुस्से में कहती है, अब मैं उस अंशा को अपने बेटे की जिंदगी में एक पल भी नहीं रहने दूंगी। अंशा की माँ एक अनाथ थी और अंशा एक नाजायज है। हे भगवान, मेरे हारे जैसे बेटे की जिंदगी में कैसा गंद आ गया। मोहिनी ने अंशा के खिलाफ वैदेही जी को सीखने पढ़ने में कोई कमी नहीं छोड़ी थी। वहीं मोहिनी अपने कमरे में आकर एविल स्माइल करते हुए बेड पर लेटकर कहती है, चलो मैंने उस अंशा को विक्रांत की जिंदगी से निकलने का इंतजाम कर दिया, पर ये शाइना ना जाने कहाँ चली गई, ना फोन उठा रही है ना खुद कर रही है। फिर मोहिनी बेड पर बैठकर कुछ सोचते हुए खुद से ही कहती है, शाइना मुझसे अर्पिता, सौम्या और अंकिता का खून लेकर जंगल में उस दिन क्यों गई थी, कैसे पता करूं? तभी मोहिनी को याद आता है उस दिन शाइना को जंगल में उसकी कार से गई थी। फिर मोहिनी अपने ड्राइवर को फोन करके पूछती है कि शाइना उस दिन जंगल में कहाँ गई थी, तो ड्राइवर बताता है कि शाइना जंगल में बनानी एक पुरानी हवेली में गई थी जहां भेड़ियों की महारानी रहती थी। मोहिनी ड्राइवर की बात सुनकर खुद से कहती है, मुझे उस हवेली में जाकर देखना होगा, आखिरी शाइना वहां तीनों राजकुमारियां का खून लेकर क्यों गई थी। वहीं दूसरी तरफ मुंबई में दोपहर के वक्त अंशा विक्रांत के सीने से चिपका कर सो रही थी। विक्रांत बस अंशा के मासूम चेहरे को निहारे जा रहा था। विक्रांत अंशा के चेहरे पर आ रहे बालों को कान के पीछे करते हुए कहता है, स्वीट हार्ट तुम कितनी मासूम और प्यार हो, तुम्हारी शैतानियां मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। मैं चाहता हूँ तुम हमेशा ऐसे ही चुलबुली बनानी रहो। वही रात के डिनर के बाद अंशा बेबीज के साथ रूम में खेल रही थी। वहीं विक्रांत काउच पर बैठा कर लैपटॉप पर ऑफिस का काम कर रहा था। तभी विक्रांत की नज़र अंशा पर जाती है और विक्रांत डेविल स्माइल करता और अंशा से कहता है, स्वीट हार्ट यहाँ आओ। अंशा फूदकते हुए विक्रांत की गोद में जाकर बैठ जाती है। विक्रांत अंशा के कंधे पर सिर रखकर बोलता है, स्वीट हार्ट पूरी बॉडी में दर्द हो रहा है, तुम मेरी फुल बॉडी मासे कर दो। अंशा चाहते हुए कहती है, ओके हब्बी। अंशा गुनगुना तेल लेने चली जाती है। वही विक्रांत अपने आप से कहता है, स्वीट हार्ट रोमांटिक पनिशमेंट के लिए तैयार हो जाओ। कुछ देर बाद जब अंशा तेल लेकर आती है तो विक्रांत को बेड पर सिर्फ बॉक्सर में उल्टा लेटा हुआ देती है तो उसकी आंखें छोटी हो जाती हैं। अंशा विक्रांत की मासल के पीछे का मकसद समझ जाती है और अंशा अपनी कमर पर हाथ रखकर कहती है, हब्बी अपने ना ठरकी पान में एचडी कर रखी है, मैं आपकी चाल समझ गई हूँ। विक्रांत कड़क आवाज में बोलता है, अगर तुम नहीं चाहती दो पिंपल की वजह से मैं तुम्हें छोड़ दूं तो फटाफट मेरी बॉडी मासाज शुरू कर दो।
बेचारी अंशा के तो आगे खाए पीछे कुएं वाली सिचुएशन थी। अंशा सोचती है, अगर उसने मासल नहीं की तो कहीं विक्रांत फिर से नजर ना हो जाए, पर अंशा को बहुत शर्म आ रही थी। अंशा शर्माते हुए कहती है, हब्बी आप मुझसे प्यार करते हो, आप मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते। बेबीज भी रूम में हैं। बेबीज बेशर्म की तरह काउच पर बैठकर अपने मम्मा डैडी का रोमांस देखने को बैठे थे। विक्रांत बेबीज को रूम से जाने को बोल देता है। तीनों बेचारा सा मुंह बनाकर चले जाते हैं। फिर विक्रांत अंशा से कहता है, अब तो तुम्हें मेरी बॉडी मासाज करने में कोई तकलीफ नहीं। अंशा बेबीज के जाने के बाद विक्रांत की बॉडी मासाज के लिए मान जाती है। अंशा बस एक टक विक्रांत की बॉडी को ही देख रही थी। विक्रांत सेक्सी टोन में कहता है, sweetheart I am waiting for body massage. Ansha cute face बनाकर कहती है, हब्बी मुझे बहुत शर्म आ रही है, आप ये काम किसी और से करवा लीजिए। विक्रांत भी कहाँ कम था, वो भी अंशा को चिढ़ाने के लिए कहता है, sweetheart you are right, मैं शाइना को अपनी बॉडी मासाज करने के लिए बुला लेता हूँ, वो तो खुशी खुशी मेरी बॉडी मासाज करेगी। अंशा मुंह फूल कर कहती है, हब्बी आप बहुत बुरे हो। विक्रांत जो उल्टा लेटा था वो हल्का सा अंशा को देखकर कहता है, स्वीट हार्ट तुम्हारा ही पति हूँ, तुम तो ऐसे शर्म रही हो जैसे तुमने मुझे ऐसे कभी देखा ही ना हो। फिर विक्रांत अंशा से मजाक करते हुए कहता है, ना जाने तुम कितनी बार मेरा फायदा उठा चुकी हो और अब शर्म रही हो। विक्रांत की बात सुनकर अंशा के तो शर्म से गाल ही लाल हो गए। और फिर अंशा अपने मन में कहती है, अंशा बेवली विक्रांत सर की बात मान ले, इसमें तेरी भलाई है। विक्रांत को इस ऐसे हाल में देखकर अंशा का गला सूख जा रहा था। फिर अंशा अपने दिमाग में आ रहे नोटी ख्यालों झटक देती है और तेल अपने एक हथेली में लेकर अपने नजूक हाथों से तेल विक्रांत की पीठ पर रब करने लगती है। विक्रांत कड़क आवाज में अंशा से कहता है, स्वीट हार्ट ये कैसी मासाज कर रही हो, कुछ महसूस ही नहीं हो रहा, हाथ थोड़ा जमकर मासाज करो और कोई हॉट सा रोमांटिक गाना सुनाओ जिससे सुनकर दिल खुश हो जाए। अंशा खुद से ही मन में कहती है, हे भगवान मैं कहीं फंस गई। अंशा हॉट गाना गाना शुरू करती है। वही विक्रांत अंशा के हाथों के कोमल चट को महसूस कर रहा था और अपना कंट्रोल लूज होता हुए महसूस कर रहा था। विक्रांत अंशा को परेशान करने के लिए कहता है, स्वीट हार्ट कब तक एक ही जगह लगी रहोगी, नीचे की तरफ मासाज कौन करेगा? अंशा चिढ़कर कहती है, मैं ही करूंगी और कौन करेगा। कुछ देर बाद विक्रांत अंशा को रुकने को बोलकर सीधा होकर लेट जाता है। अंशा विक्रांत के आठ पैक एब्स देखकर अपना धूप गटकते हुए धीरे कहती है, बेवली तू भी ठरकी होती जा रही है। अंशा फिर से अपनी हथेली में तेल लेती है, विक्रांत की चेस्ट पर लगने लगती है। इस पर विक्रांत अंशा से स्माइल करते हुए कहता है, बीवी से सेवा करवाने का मजा ही कुछ अलग है, स्वीट हार्ट तुम्हारे इन नाजुक हाथों का टच मेरे अंदर एक अगल ही असाइनमेंट पैदा कर रहा है। अंशा तो विक्रांत की मस्कूल बॉडी और आठ पैक एब्स देखने में बिजी थी। अंशा विक्रांत के एब्स पर हाथ फेर कर देख रही थी। विक्रांत अंशा के चेहरे को बहुत ध्यान से देखा रहा था। वही विक्रांत से और खुद पर कंट्रोल नहीं हो पा रहा था। विक्रांत अंशा का एक हाथ पकड़कर अपने ऊपर खींच लेता है। अंशा विक्रांत को आंखें बड़ी करके देखने लगती है। अंशा विक्रांत मुंह फूल कर कहती है, हब्बी छोड़ो मुझे, आपकी मासाज करके मैं बहुत थक गई हूँ, अब और कुछ नहीं।
विक्रांत सेक्सुअल वॉइस में कहता है, स्वीट हार्ट तुम्हें कुछ करने की जरूरत नहीं है, जो करना है अब मैं करूंगा। इतना कहकर विक्रांत अंशा को अपने नीचे कर लेता है और अंशा की आंखों में देखकर उसके होठों को अपनी गिरफ्ता में ले लेता है। विक्रांत ने इस बीच का अंशा की पहनी हुई टी शर्ट उतार दी, खुद अंशा को भी पता नहीं चला। 20 मिनट की डिप किस के बाद विक्रांत अंशा के होठों को छोड़कर उसकी गर्दन को किस करने लगता है। अंशा अपनी सांसें संभाल रही थी, जैसे ही विक्रांत अंशा की गर्दन पर बाइट करता है कि निकल जाती है और वो बहुत ज़्यादा उत्तेजित हो जाता है। विक्रांत धीरे धीरे अंशा के शरीर के हर हिस्से को लिक और सक करने लगता है। अंशा को भी ये अच्छा लग रहा था। अंशा की सांस गहरी हो रही थी और बार बार अंशा के मुंह से भी निकल रही थी, जिससे सुनकर विक्रांत दीवाना हुआ जा रहा था। कुछ ही पल बाद विक्रांत अंशा खुद को ब्लैंकेट से कवर के अंशा को अपने आगोश में भर लेता है। विक्रांत आज पूरे जुनून के साथ अंशा को प्यार कर रहा था। वही अंशा की सिसकारियों की आवाज़ पूरे रूम में गूंज रही थी, जिससे सुनकर विक्रांत और भी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है। विक्रांत के दोनों हाथ अंशा की पूरी बॉडी पर चल रहे थे और अंशा के हाथ विक्रांत के बाल में चल रहे थे। वही तीन घंटे बाद विक्रांत अंशा को देखता है, जो बुरी तरह से थक कर सो चुकी थी, और फिर विक्रांत अंशा को अपनी बाहों में भरकर सो जाता है। वही अगली सुबह विक्रांत और अंशा एक दूसरे की बाहों में बहुत सुकून से सोए हुए थे। तभी विक्रांत का फोन बजाने लगता है, जिससे विक्रांत की नींद खुल जाती है। विक्रांत तुरंत नाइट स्टैंड से अपना फोन उठाकर रिसीव कर लेता है ताकि अंशा की नींद ना खुले। विक्रांत फोन पर बहुत धीरे बात करता है। फोन सुनते वक्त विक्रांत की आंखों में गुस्सा उतारा आया था और उसकी पकड़ फोन पर कस गई थी। विक्रांत फोन पर बात करके फोन रख देता है और अंशा की तरफ देखता है और गुस्से से कहता है, मोहिनी चाची आपने मुझसे मेरी अंशा को दूर करने का प्लान बनाकर अच्छा नहीं किया, अब आपको मैं बताऊंगा विक्रांत ओबरॉय से उसकी जान को दूर करने की कोशिश करने वाले का क्या हाल होता है। विक्रांत की नज़र अंशा के ऊपर से उतर रहे ब्लैंकेट पर जाती है। अचानक ही विक्रांत का गुस्सा कहीं गायब हो जाता है और उसके चेहरे पर एक डेविल स्माइल आ जाती है और विक्रांत अंशा के ऊपर आ जाता है। एक बार फिर अंशा को अपने आगोश में भर लेता है। अंशा की मीठी सी चीख निकल जाती है और उसकी नींद भी टूट जाती है और वो विक्रांत को घूर कर देखती है। अंशा अपनी थकी हुई आवाज़ में विक्रांत से कहती है, हब्बी प्लीज़ अब और नहीं, मैं पहले ही बहुत थक चुकी हूँ, leave me. Vikrant sexual voice में कहता है, स्वीट हार्ट इस बार सब बहुत प्यार से करूंगा जिसमें तुम्हें भी मजा आए। विक्रांत की बात पर अंशा तो शर्म से अपनी आंखें ही बंद कर लेती है। एक बार फिर अंशा की सिसकारियां पूरे कमरे में गूंज उठाती हैं। वही विक्रांत एक घंटे में ही अंशा को फ्री कर देता है क्यों अंशा बहुत ज़्यादा ही थक चुकी थी। विक्रांत घड़ी में टाइम देखता है, सुबह के दस बज रहे थे। विक्रांत सबसे पहले अंशा को अपनी टी शर्ट पहनता है, फिर अंशा को अच्छे से ब्लैंकेट से कवर कर उसके माथे पर किस करके कहता है, स्वीट हार्ट मैं तुम पर कोई आंच नहीं आने दूंगा, I promise. फिर विक्रांत शावर लेकर तैयार हो जाता है, अपनी कार लेकर एयरपोर्ट के निकल जाता है। आखिरी विक्रांत कहाँ जा रहा है, जाने के लिए पढ़ते रहिए। जब 185 विक्रांत के सिर पर अंशा का जुनून सवार है।
वही जयपुर में मोहिनी सुबह होते ही अकेले ही भेड़ियों की हवेली के लिए निकल गई। कुछ घंटों में मोहिनी भेड़ियों की हवेली में पहुंच जाती है। हवेली के हॉल में एक हवन कुंड रखा था और उसके पास अजीबो गरीब चीजें रखी थी और वो तीन छोटी कांच की शीशियां भी रखी थी जिसमें उसने तीनों राजकुमारियां का खून शाइना को दिया था। मोहिनी खुद से कहती है, ये सब देखकर तो ऐसा लगा रहा है जैसे यहाँ अनुष्ठान हुआ हो। आखिर उस शाइना ने यहाँ आकर क्या किया था और अब वो खुद भी गायब है। उस शाइना ने मुझे बिना बताए कोई तो बड़ा झोल किया है। वहीं दूसरी तरफ विक्रांत महल पहुंच गया था। विक्रांत को देखकर पूरा परिवार बहुत खुश था। वैदेही जी विक्रांत के पास आकर उसको गले लगती हैं और कहती है, बेटा अच्छा हुआ आप आ गए, हमें आपकी बहुत याद आ रही थी। विक्रांत अपनी मोम से दूर होकर अपनी पैंट की पॉकेट हाथ डालकर कहता है, मोहिनी चाची कहाँ हैं? भूषण जी विक्रांत को गुस्से में देखकर मन में कहते हैं, इस औरत ने अब क्या कर डाला। मोहिनी ने महल कदम रखा ही था कि मोहिनी को अपने ऊपर विक्रांत की पनी नजरें महसूस होती हैं। मोहिनी घबरा जाती है, पर अपनी घबराहट छुपाकर स्माइल करते हुए विक्रांत के पास जाती है। अरे विक्रांत बेटा आप यहाँ? विक्रांत गुस्से में दांत भींच कर कहता है, मिसेज मोहिनी ओबरॉय शायद आप मेरे खौफ को भूल चुकी हैं, तभी मेरे खिलाफ षड्यंत्र रचा रही हैं। विक्रांत की बात सुनकर मोहिनी का चेहरा डर से सफेद पड़ गया था, क्योंकि वहां सभी को पता था विक्रांत कितना गुस्सैल, हार्टलेस, क्रूएल डेविड है। मोहिनी डर के मारे अपने पति भूषण जी के पीछे छुप जाती है। विक्रांत सभी को वार्निंग देते हुए कहता है, अगर किसने भी मेरी अंशा को मुझसे दूर करने की सोच भी अपने दिमाग में रखी तो मैं भूल जाऊंगा कि उसका और मेरा कोई रिश्ता है और मैं उस इंसान का हाल वो कर दूंगा कि उसे अपनी सोच पर अफसोस होगा। वैदेही जी को विक्रांत की बात पर बहुत गुस्सा आता है कि कल की आई लड़की के लिए वो अपने परिवार को धमकी दे रहा है। वैदेही जी विक्रांत की बाजू पकड़कर गुस्से से कहती है, बेटा आप उस कल की आई लड़की के लिए अपने परिवार को धमकी दे रहे हो, आपको क्या पता है कि उस लड़की ने आपको कितना बड़ा धोखा दिया है। वो डीसीपी ललित शर्मा की नाजायज बेटी है। इस महल में और आपकी जिंदगी में उस लड़की की अब कोई जरूरत नहीं है। हम उस अंशा से आपका डिवोर्स करवाकर आपकी शादी एक खानदानी लड़की से करवाएंगे। आप हमें ऐसा करने से रोक नहीं सकते क्योंकि हम आपकी माँ हैं। विक्रांत अपनी मोम की बात सुनकर शैतानों की तरह हंसते हुए कहता है, मोम आप मजाक बहुत अच्छा करती हैं, आप मुझे बहुत अच्छे से जानती हैं। तीन साल की उम्र से मैं अपनी मर्जी से जीता आया हूँ, आप भूल गई क्या? अंशा को तो मैं छोड़ने से रहा, कहीं ऐसा ना हो कि मैं आपसे अपने सारे रिश्ते तोड़ दूं। विक्रांत की बात सुनकर दादाजी गुस्से में बोलते हैं, विक्रांत ये क्या तरीका है अपनी मोम से बात करने का? उन्होंने आपको नौ महीने अपनी कोख में रखा है। माँ का स्थान सबसे ऊंचा होता है, वैदेही से माफ़ी मांगो। विक्रांत बिना एक्सप्रेस वाले चेहरे के साथ अपने दादाजी से कहता है, अंशा जो मेरे बच्चे की माँ बनने वाली है, उसे मैं अपनी ज़िंदगी से निकल फेंकूं, ऐसा आपकी बहू चाहती है, ये कितना सही है। दादू, कुमुद जी गहरी सांस लेकर कड़क आवाज में कहती है, मेरे घर में ये सब क्या चल रहा है? अभी हम मारे नहीं हैं कि वैदेही और मोहिनी आप दोनों घर के बड़े फैसले खुद लेने लगी, और रही अंशा नाजायज है, तो अब जब विक्रांत रियासत का महाराज बनाने वाला ही नहीं तो क्या फर्क पड़ता है। तभी रघुवेंद्र जी अपने एक बिजनेस टूर से लौटे थे कि घर में चल रहे हंगामे को देखकर रघुवेंद्र जी सभी से अपनी रौबदार आवाज कहते हैं, हम जरा घर से बाहर गए नहीं कि आप सभी ने पंख फैलने शुरू कर दिए, और महारानी आपसे तो हम रूम में बात करेंगे, और मोहिनी तुम्हें अपने बच्चों की चिंता करनी चाहिए। विक्रांत अपना सही गलत समझ सकता है, तो उसकी फर्क मत कीजिए। इस वक्त महल का तापमान गर्म हो चुका था। विक्रांत सभी को एक बार अपनी सर्द निगाहों से देखकर कहता है, मेरी अंशा को अगर इस घर में से किसने भी दुख पहुंचाया तो वो अपनी अराथी सजा कर रख लेना। फिर विक्रांत अपने बॉडीगार्ड के साथ वापस मुंबई के लिए लौट जाता है। वैदेही जी विक्रांत की बातों से हॉट होकर रोते हुए अपने रूम में चली जाती हैं और भूषण जी मोहिनी को गुस्से में खींचते हुए रूम में ले जाते हैं। वही कुमुद जी गजेंद्र जी से बोलती है, अच्छा हुआ आज घर पर पीयूष और प्रशांत नहीं है, वरना वो अपने बड़े भाई से क्या सीखते, तीनों राजकुमारियां तो अब्रॉड चली गई थी। वही वैदेही जी रूम में बेड पर बैठकर घुटनों में मुंह छुपा कर रो रही थी। तभी रघुवेंद्र जी वैदेही जी के सामने बेड पर बैठकर कहते हैं, महारानी आप कब से मोहिनी जैसी घटिया सोच वाली बन गई? अंशा डीसीपी ललित शर्मा की नाजायज बेटी है, ये बात विक्रांत को बहुत सालों से पता है, और फिर भी अगर उन्होंने अंशा को चुना तो हम लोग कौन होते हैं, और ये बात हमें भी पता थी। महारानी आप ही बताए, इन सब में अंशा या उसकी माँ की क्या गलती थी? यहाँ तो डीसीपी ललित की गलती थी, आप किसी की गलती की सजा किसी और को कैसे दे सकती हैं? वैदेही जी रघुवेंद्र जी के गले लगकर रोते हुए कहती है, आपने देख आज पहली बार विक्रांत ने हमसे कैसे बात की। रघुवेंद्र जी वैदेही जी की पीठ को सहलाते हुए कहते हैं, हमारा बेटा है, हम दोनों पर ही गया है। वही बिल्लू फूदकते हुए बाहर से अंदर रूम में आकर वैदेही जी के सिर पर बैठ म्याऊं म्याऊं करने लगता है। रघुवेंद्र जी बिल्लू को गोद में लेकर वैदेही जी से मजाक में कहते हैं, महारानी आप अपने बिल्लू के लिए खानदानी बहू ले आना। ओके। वैदेही जी रघुवेंद्र जी की बात पर स्माइल करने लगती हैं। वहीं दूसरी तरफ मुंबई में अंशा डेनिस, उर्वशी, विकी, नीति और मधु के साथ मॉल में अपने बेबीज रोबिन और होने वाले बेबी के लिए शॉपिंग करने आए थी। वही वो सभी टॉय सेक्शन में थे। अंशा अपने दोस्तों के साथ अपने बेबीज के लिए टॉय देख रही थी। वही उर्वशी अपने होने वाले बेबी के लिए एक प्यार सा टेडी बेयर पसंद करती हैं। इस पर डेनिस उर्वशी के पेट पर हाथ रखकर कहता है, वाइफी तुम तुम्हें नहीं लगता मेरी बेटी इस टेडी बेयर को देखकर डर जाएगी? उर्वशी मुंह बनाकर कहती है, डेनिस जी आपको ऐसा क्यों लगता है, मेरी बेटी इस क्यूट से टेडी बेयर को देखकर डर जाएगी। डेनिस उर्वशी के टमी पर किस करके कहता है, वाइफी अब मुझे से वेट नहीं होता, मेरा मन करता है बेबी जल्दी से इस दुनिया में आ जाए और मैं उसे ढेर सारा प्यार करूं।
उर्वशी डेनिस की बात सुनकर मुस्कुराते हुए कहती है, डेनिस जी अभी तो बस एक महीना ही पूरा हुआ है, अभी तो बेबी को आने में पूरे आठ महीने हैं। डेनिस उर्वशी की कमर को सहलाते हुए कहता है, बेबी के आने तक मैं अपने छोटे साले साहब पर ही प्यार लूटा लूंगा। उर्वशी और डेनिस के बीच की हर एक गलतफहमी दूर हो गई थी, उसके ऊपर से उर्वशी की एक सबसे बड़ी टेंशन भी डेनिस ने दूर कर दी। उर्वशी को हमेशा ही एक टेंशन रहती थी, उसकी शादी के बाद दादू और विकी का क्या होगा, पर डेनिस ने दादू और विकी को अपने साथ ही रख लिया। उर्वशी डेनिस के गाल पर किस करके कहती है, डेनिस जी थैंक यू मेरी फैमिली को अपने के लिए। डेनिस उर्वशी के गाल पर प्यार से सहलाते हुए कहता है, वाइफी तुम भी मुझे बेकार में महान बन रही हो, मुझे दादू और विकी के साथ बहुत अच्छा लगता है। फिर उर्वशी और डेनिस अपने बेबी के लिए टॉय देखने लगते हैं। वहीं मधु और नीति लेडी सेक्शन में अपने लिए ड्रेस देखने चली जाती हैं। वहीं नीति अपने लिए कुछ ड्रेसेस सिलेक्ट करके ड्राई करने ट्रायल रूम में चली जाती है। जैसे ही नीति ट्रायल रूम में जाती है, कोई उसके पीछे और ट्रायल रूम में घुस जाता है और अंदर से डोर से बंद करके नीति से गुस्से में कहता है, जाने मन तुम मेरी गलती की सज़ा खुद को क्यों दे रही हो? तुम्हारी मोम से मुझे पता चला है तुम ठीक से खाना नहीं खाती, जब देखो रोती रहती हो, ऐसे करेगी तो तुम्हारी तबीयत खराब हो जाएगी और अगर तुम्हें कुछ हो गया तो ये प्रेम राणा जी नहीं पाएगा। दरअसल प्रेम ने जब आज दोपहर को नीति की मोम के पास उसका हलचल पूछने के लिए फोन किया था, तब उन्होंने ही प्रेम को ये सब बताया था और ये सब सुनकर प्रेम नीति के लिए ओवरवरी हो गया और नीति के पीछे पीछे मॉल आ गया। नीति प्रेम को बहुत हैरानी से देखा जा रही थी। ये वो प्रेम राणा नहीं था जिससे वो दो साल से जानती थी, वो एक घमंडी आदमी था। ये प्रेम राणा बहुत अच्छा था। नीति प्रेम मुंह फेर कर कहती है, प्रेम जी प्लीज आप बाहर चले जाए, अगर किसने हमें साथ में ट्रायल रूम में देख लिया तो वो क्या सोचेगा। प्रेम नीति के हाथ प्यार से पकड़ कर कहता है, जाने मन तुम्हें किससे डरने की जरूरत नहीं है, तुम अब भी मेरी वाइफ हो और एक पति पत्नी को इतना तो हक है। फिर प्रेम नीति के लाख मना करने पर भी फूड कोर्ट में लेकर पहुंच जाता है और उसका फेवरेट फूड ऑर्डर कर देता है। प्रेम नीति को देखकर कहता है, जाने मन अगर चाहती हो मैं तुम्हारा पीछा छोड़ूं तो चुपचाप ये सार खाना खा लो। नीति को प्रेम से पीछा छुड़ाने के लिए खाना खाने लगती है। फिर सभी शॉपिंग करके अपने अपने घर लौट जाते हैं। वहीं अंशा जब विला पहुंचती है तो विक्रांत को गार्डन में बेबीज और रोबिन के साथ क्रिकेट खेल रहा था। अंशा अपनी छोटी सी फैमिली को खुश देखकर कहती है, मेरी क्यूट सी छोटू सी फैमिली को किसकी नजर ना लगे। अंशा और विक्रांत के प्यार भरे सफर में बने रहने के लिए पढ़ते रहिए।